Hello everyone, welcome to genique JE A Study. Last time हम डिस्कस कर रहे थे, जिसके बारे में हम बात कर रहे थे, LOCAL ATTRACTION मुझे आज पढ़ाना था, तो LOCAL ATTRACTION मैं आज आप, आप, आप सभी से, आप सभी के साथ शेयर करूंगा। लेकिन उसके पहले हमने डिस्कस किया था मैग्नेटिक डिक्लाइनेशन पर डियर, तो मैग्नेटिक डिक्लाइनेशन आपका कंप्लीट हो चुका था, ठीक है। और सेशन को स्टार्ट करने से पहले, सेशन को शुरू करने से पहले आई होप कि आप सभी अपने इस चैनल पर फटाफट आ जाओ, सब लोग सेशन को शेयर कर दो, छा जाए हर जगह। और टेलीग्राम चैनल को ज्वाइन करना मत भूलिएगा, टेलीग्राम चैनल को ज्वाइन कर लीजिए जिससे आने वाले सभी नोटिफिकेशंस आप सभी तक पहुंचते रहें, ठीक है। तो फटाफट चलिए ज्वाइन कर लीजिए और उसके बाद सेशन को स्टार्ट करते हैं हम लोग। आज का हमारा टॉपिक है LOCAL ATTRACTION, स्थानीय आकर्षण, वेरी इंपॉर्टेंट टॉपिक है कंपास surveying का। अगर कंपास surveying की बात हो और LOCAL ATTRACTION ना जाने, हम LOCAL ATTRACTION के बारे में डिस्कस ना करें तो कुछ अधूरा सा लगता है, ठीक है। तो उस पर भी हमारा डिस्कशन होगा। और जैसा कि मैं बता दूं कि आप मैग्नेटिक डिक्लाइनेशन भी पढ़ चुके हैं और मैग्नेटिक डिप भी पढ़ चुके हैं, दोनों चीजें आप पढ़ चुके हैं, लेकिन मैग्नेटिक डिक्लाइनेशन और मैग्नेटिक डिप में बहुत डिफरेंस है, दोनों में डिफरेंस है, ठीक है। दो चीजें हैं, एक magnetic declination, magnetic declination, magnetic declination, ठीक है, और दूसरा है मैग्नेटिक डिप। अब दोनों चीजें मैं आपको पढ़ा चुका हूं, मैग्नेटिक डिप, मैग्नेटिक डिक्लाइनेशन भी आपको मैं बता चुका हूं और मैग्नेटिक डिप भी आपको मैं एक्सप्लेन कर चुका हूं, लेकिन ये दोनों डिफरेंट हैं, दोनों डिफरेंट हैं एक दूसरे से, ठीक है। डिफरेंट दोनों इस तरह से हैं, अक्सर आप इन पे, इनमें कंफ्यूज हो जाते हैं और क्वेश्चन में भी जब पूछ लिया जाता है, एग्जाम्स में भी पूछ लिया जाता है, तो अक्सर हम गलती कर बैठते हैं, मिस्टेक्स कर बैठते हैं, फॉल्ट कर बैठते हैं हम। और वो फॉल्ट हमसे ये हो जाती है कि हम अक्सर मैग्नेटिक डिप को ही मैग्नेटिक डिक्लाइनेशन समझ बैठते हैं या मैग्नेटिक डिक्लाइनेशन को ही मैग्नेटिक डिप समझ बैठते हैं। तो यहाँ पर मैं आपको बताना चाहता हूँ, आपका जो डाउट है मैं उसको क्लियर करना चाहता हूँ that magnetic declination is totally different from magnetic dip. Magnetic declination totally different है, टोटली डिफरेंट है मैग्नेटिक डिप से, मैग्नेटिक डिप से डिफरेंट है बिकॉज मैग्नेटिक डिक्लाइनेशन में हमारा मैग्नेटिक मेरिडियन, हमारा जो मैग्नेटिक मेरिडियन है वो ट्रू मेरिडियन से डिस्टर्ब होकर, ठीक है, क्षैतिज कोण बनाता है, ठीक है, ये क्षैतिज कोण बनाता है, हॉरिजॉन्टल एंगल, हॉरिजॉन्टल एंगल, और ये क्या है, मैग्नेटिक डिक्लाइनेशन, मैग्नेटिक डिक्लाइनेशन, ठीक है। जबकि यही चीज है ये मतलब, ठीक है। जबकि इसमें क्या है, थोड़ा सा मैं इधर करते हो सकता कम दिखाओ आपको, क्लियर ना हुआ हो, ठीक है। मैग्नेटिक डिक्लाइनेशन में क्या है कि हमारा मैग्नेटिक मेरिडियन ट्रू मेरिडियन से डिस्टर्ब होकर क्षैतिज कोण आ, बनाता है, जो क्षैतिज कोण हॉरिजॉन्टल है उसी को बोलते हैं मैग्नेटिक डिक्लाइनेशन। लेकिन मैग्नेटिक डिप में क्या है कि हमारी जो मैग्नेटिक निडल है वो क्षैतिज नहीं रह पाती डियर, वो अपने नॉर्थ या साउथ में आ, मतलब क्षैतिज नहीं रह पाती। वो मैग्नेटिक डिप क्या है कि मैग्नेट कंपास की मैग्नेटिक निडल का जो है हॉरिजॉन्टल से क्षैतिज वर्टिकल डायरेक्शन में डिक्लाइन हो जाना, पृथ्वी की सतह की तरफ झुक जाना होता है। और ये जो है नॉर्थ या साउथ पर अप टू 90 डिग्री तक हो जाता है, पोल्स पर जो है 90 डिग्री तक हो जाता है। जबकि इक्वेटर पर ईस्ट वेस्ट की अगर अपन लोग बात करें, ठीक है, ये आपका हो गया, ठीक है, तो जो है क्या है, तब जो है ये जीरो डिग्री तक होता है। किस पर? आपका ये इक्वेटर पर, ठीक है, जीरो डिग्री, ठीक। जबकि मैग्नेटिक डिक्लाइनेशन क्या है डियर, मैग्नेटिक डिक्लाइनेशन में हमारा ये क्षैतिज कोण बनाता है, ट्रू मेरिडियन के साथ जो क्षैतिज कोण बनाता है हमारा मैग्नेटिक मेरिडियन वो है, ठीक है। और ट्रू मेरिडियन को एजीमुथ भी बोल, ट्रू बेरिंग को एजीमुथ भी बोलते हैं, आप जानते ही हैं। लेकिन इसमें क्या है कि इसमें जो है हमारा मैग्नेटिक नीडल क्षैतिज नहीं रह पाता, वो डिक्लाइन हो जाता है, वो वो मुड़ जाता है किधर की तरफ, कम जो हमारा अर्थ सरफेस है, पृथ्वी की सतह, उधर की तरफ वो डिक्लाइन हो जाता है, जिसको जो है मैग्नेटिक डिप बोलते हैं। क्या बोलते हैं? मैग, तो ये आपका टोटली डिफरेंट है, मैग्नेटिक डिप मैग्नेटिक डिक्लाइनेशन से पूरी तरह अलग है, इसमें आप आ, कभी कंफ्यूज मत होइए। इनका और ये दोनों दो सेपरेट चीजें हैं, दो डिफरेंट चीजें हैं, दो डिफरेंट प्रोसेस हैं, ठीक है। तो अब हम लोग आगे बढ़ते हैं नेक्स्ट, आज का जो हमारा इंपॉर्टेंट टॉपिक है जिसकी मैं बात कर रहा था, that is local attraction. क्या है? Local attraction. Local attraction, स्थानीय आकर्षण, LOCAL ATTRACTION, ठीक है। आज अपन लोग बात करने वाले हैं LOCAL ATTRACTION के बारे में, ठीक। स्थानीय आकर्षण, मैग्नेट की एक प्रॉपर्टी होती है बहुत खास। चुंबक जो होता है वो मेटेलिक चीजें अपने आसपास आने पर वो उसकी तरफ आकर्षित हो जाता है, डिस्टर्ब हो जाता है, अपना निर्धारित कार्य करने में सक्षम नहीं रह पाता, अपने सही पोजीशन में नहीं रह पाता, अपनी ट्रू पोजीशन में एग्जिस्ट नहीं कर पाता है।
तो इसी तरह वही चीज़ है, मैग्नेटिक कंपास जो है हमारा, उसकी जो नीडल है, अगर आसपास कोई भी मेटेलिक चीज़ है, फिर चाहे वो इस्पात की बिल्डिंग हो, चिमनी हो, रेलवे लाइन हो, कोई रेंज मतलब मेटेलिक चीज़ है आपके हाथ में, अंगूठी है, घड़ी है, या रिंग आपने पहन रखा है, जो भी चीज़ें मेटेलिक है, अगर कुछ ऐसी चीज़ें, तो उससे मैग्नेटिक नीडल डिस्टर्ब होगी। मैग्नेटिक नीडल अपने ट्रू नॉर्थ में नहीं एग्जिस्ट कर पाएगा, वो जो है डिस्टर्ब हो जाएगा और मैग्नेटिक नॉर्थ से इधर उधर रियल मैग्नेटिक नॉर्थ से वो डिस्टर्ब हो जाएगा। तो जितना वो डिस्टर्ब होता है उसी प्रोसेस को, उसी डिस्टर्बेंस को बोलते हैं LOCAL ATTRACTION। अब जब ये डिस्टर्ब होगा, LOCAL ATTRACTION डिस्टर्ब होगा, तो जो है क्या होगा कि आपका मैग्नेटिक नीडल ही सही पोजीशन में नहीं है, तो रीडिंग क्या देगा सही, रीडिंग कैसे आपको सही मिल पाएगी? कोई चांस है रीडिंग सही मिलने का? मुझे नहीं लगता। जब इंस्ट्रूमेंट ही आपका सही एग्जिस्ट नहीं कर रहा है तो उससे हमें जो रीडिंग मिलेगी क्या वो करेक्ट होगी? कोई चांस है? कोई पॉसिबिलिटी लगती है? नो पॉसिबिलिटी। तो बहुत, इसीलिए मैंने आपको लास्ट लेक्चर में, पिछले लेक्चर्स में बताया था कि तीन चीज़ों का बहुत विशेष ध्यान देना है हमें, जिससे कंपास surveying में हमसे कोई एरर ना होने पाए, ठीक है। जैसे कि LOCAL ATTRACTION से बचाना हमें, इसी प्रोसेस को बोलते हैं LOCAL ATTRACTION, जब कोई आसपास मेटेलिक चीज़ होती है और मैग्नेट अपना वाइब्रेट करता है, अपने सही नॉर्थ में एग्जिस्ट नहीं करता है, ठीक है। दूसरा मैंने बताया था कि मैग्नेटिक की नीडल जो उसको ओपन पाइवोट की तरफ शिफ्ट करके क्लोज करके रख, दूसरी जगह शिफ्ट करिए आप, ठीक है। तो तीसरा मैंने बताया था कि सर्वेक्षण रेखाओं की लंबाई बहुत ज़्यादा रखिए और टर्न कम से कम रखिए, इस सबसे जो है एरर्स होने के चांसेस बहुत कम हो जाते हैं। बाकी चौथा तो जानते हो आप, ऑब्जर्वेशन में आपको सावधानी रखनी है, प्लॉटिंग में सावधानी रखनी है, ऑब्जर्वेशन और रीडिंग वगैरह जो भी आप जितना अच्छे से करोगे, करेक्टली करोगे, इंस्ट्रूमेंट में कोई डिफेक्ट नहीं होना चाहिए, आपका कंपास surveying जो है कंप्लीट हो जाएगा, एरर्स भी कम हो जाएंगे काफ़ी हद तक, ठीक है। तो LOCAL ATTRACTION पे अपन लोग बात करने जा रहे हैं। LOCAL ATTRACTION तो समझ में आ गया आपको। अब जो भी हमारी चीज़ें हैं, जैसे कि आ, आपका मेटेलिक कोई भी चीज़ हुआ, कोई पोल हुआ, कोई खंबा हुआ, कोई रेलवे लाइन हुआ, कोई बिल्डिंग हुआ, ठीक है, कोई हमारे रिंग हुई या हाथ में कोई कड़ा वगैरह हुआ, ठीक है, ये सारी चीज़ें अफेक्ट करती हैं हमारे मैग्नेटिक नीडल को, हमारे कंपास के मैग्नेटिक नीडल को। इसलिए ये ज़रूरी हो जाता है कि हम जो है मैग्नेटिक चीज़ों को मेटेलिक चीज़ों से दूर रखें। इन एटलीस्ट कम से कम कंपास surveying में तो हमें ये प्रिकॉशंस अप्लाई करना चाहिए, ठीक है, वहीं पर बहुत ज़्यादा नेसेसरी हो जाता है ये। तो LOCAL ATTRACTION में अब हम क्या करने वाले हैं कि LOCAL ATTRACTION में <clears throat> अब ये तो पता चल गया आपको कि भाई LOCAL ATTRACTION क्या है। अभी अपन क्या करने वाले हैं, इसका डिटेक्शन करने वाले हैं। डिटेक्शन का कॉजेज भी आपको पता चल चुके हैं, ठीक है, कॉजेज भी आपको पता चल चुके हैं कि कॉजेज क्या है।
LOCAL ATTRACTION के कॉजेस क्या हैं डियर, वो आपको पता चल चुके हैं कि कोई भी मेटेलिक चीज है उसी की वजह से जो है LOCAL ATTRACTION एग्जिस्ट करता है। अब डिटेक्शन की बात है, अगर डिटेक्शन हमें करना हो, ठीक है, डिटेक्शन, डिटेक्शन, ओके ना, डिटेक्शन ऑफ LOCAL ATTRACTION, ठीक है। डिटेक्शन ऑफ LOCAL ATTRACTION में अगर बात करें डियर, तो अभी हमें इसका पता लगाना है कि भाई LOCAL ATTRACTION कैसे एग्जिस्ट कर रहा है, ये कैसे पता चलेगा। जब आप सर्वेक्षण करते हैं कंपास surveying, तो कंपास surveying में क्षेत्र को आपको पता है आपने ट्रावर्स में डिवाइड करना है। अब वो ट्रावर्स मान लीजिए क्लोज ट्रावर्स ले लिया हमने, ठीक है, वो ट्रावर्स मान लीजिए हमने क्लोज ट्रावर्स ले लिया, ठीक। फोर बेरिंग होगी ना, जब ट्रावर्स होगा तो सर्वेक्षण रेखाएँ होंगी भाई, सर्वेक्षण रेखाएँ जरूर होंगी अगर ट्रावर्स होगा उसमें। ये सब सर्वे लाइंस है ना हमारी, ये सर्वे लाइंस हो गई, survey lines, okay, survey lines, okay. तो ये सर्वे लाइंस हो गई आपकी, ठीक। अब ये जो है सर्वे लाइंस, इनका फोर बेरिंग होगा ना, फोर बेरिंग होगा और फिर बैक बेरिंग होगा, ठीक है, इनका बैक बेरिंग भी होगा ये, ठीक है। और इसी तरह से यहाँ पर भी ये नॉर्थ हो गया, इसका भी फोर बेरिंग होगा, ठीक है, बैक बेरिंग भी होगा यहाँ पर नॉर्थ, ठीक है। अब ये जो है आपका ये इस तरह से, ठीक है। अभी यहाँ पे भी होगा ये नॉर्थ, ठीक है। अब ये हमारी जो रेखा हो गई, ठीक, ये हमारा हो गया, सारे फोर बेरिंग हो गए, बैक बेरिंग भी होंगे, ठीक। तो फोर बेरिंग और बैक बेरिंग का जो डिफरेंस है ना, वो अगर फोर बेरिंग, जैसा कि पता ही है आपको, या back bearing, back bearing is equals to क्या होता है, fore bearing plus minus one eighty degree. अगर सर्वेक्षण रेखाओं के फोर बेरिंग और बैक बेरिंग के डिफरेंस 180 अंश आ रहा है तब तो वो सही है, तब वहाँ पे LOCAL ATTRACTION एग्जिस्ट नहीं कर रहा है। लेकिन अगर 180 से कम ज्यादा हो रहा है तो जरूर वहाँ पर LOCAL ATTRACTION हो सकता है, ठीक है, काफी चांसेस हैं। तो इसलिए इस बात को आप विशेष ध्यान दीजिए कि फोर बेरिंग और बैक बेरिंग हर एक सर्वेक्षण रेखा का हर एक स्टेशन पर, ऐसा नहीं कि बस केवल एक <laughs> स्टेशन पर, ठीक है, हर एक सर्वेक्षण रेखा का हर स्टेशन पर अपन को चेक करना है। फोर बेरिंग और बैक बेरिंग का डिफरेंस 180 डिग्री से कम होना चाहिए, ठीक है, वन, 180 डिग्री होना चाहिए, सॉरी 180 डिग्री से ना ही कम ना ही 180 डिग्री से ज्यादा। अगर 180 डिग्री से कम ज्यादा हो रहा है, इसका मतलब LOCAL ATTRACTION वहाँ पर पक्का एग्जिस्ट हो सकता है, काफी चांसेस हैं, ठीक है।
तो इन दोनों के बीच का डिफरेंस 180 डिग्री होना चाहिए, ये तो आपको पता चल गया डिटेक्शन। और लेकिन एक बात बता दें आपको डियर कि जो अंतर्गत कोण होते हैं ना, अंतर्गत कोण वो अफेक्टेड नहीं होते। अगर हमारा दोषपूर्ण सर्वेक्षण कार्य है, अगर हमारा दोषपूर्ण सर्वेक्षण कार्य है, हमारा कंपास surveying ट्रावर्सिंग हमारे दोषपूर्ण है, तो जो है हमारा बियरिंग और फोर बेयरिंग बैक बेयरिंग का डिफरेंस 180 डिग्री से कम ज्यादा हो सकता है, लेकिन जो अंतर्गत कोण है वो इससे अफेक्टेड नहीं होते हैं, ठीक है, वो इससे अफेक्टेड नहीं होते हैं डियर। तो इस बात को अपन को विशेष ध्यान देना है, हमें ध्यान में रखना है, ठीक है। और इसके बाद अब हम बात करने वाले हैं, डिटेक्शन हो गया, अब जो है ये भी पता चल गया कि डिटेक्शन कैसे करना है, पता कैसे लगाना है अपन को, ठीक है, फोर बेरिंग बैक बेरिंग का। अब हमें इसका सोल्यूशन निकालना है, ठीक है, इसको हमें आ, जो है इसका फाइंड डिटर वो करना है कि LOCAL ATTRACTION को अब हम दूर कैसे करेंगे, सॉल्यूशन इसका क्या करना है अपन को, ठीक है। तो अब हम इसका सॉल्यूशन निकालते हैं भाई फटाफट, जो है सॉल्यूशन, सॉल्यूशन, ठीक है, सॉल्यूशन क्या होगा इसका, सॉल्यूशन ये है डियर, दो मेथड है LOCAL ATTRACTION को दूर करने के, दो मेथड है, ठीक है। करेक्ट बियरिंग फाइंड कर, जो है दो मेथड है LOCAL ATTRACTION को, एक और दो, ठीक। पहला क्या है कि पहला हम सर्व जो भी हमारा ट्रावर्स है, जो भी हमारा क्लोज ट्रावर्स है, ट्रावर्स है, उसका बैक बेयरिंग और फोर बेयरिंग सबका चेक करते हैं और सबका डिफरेंस चेक करते हैं 180 डिग्री है कि नहीं। तो उनमें से हम उस सर्वेक्षण रेखा का चयन करते हैं, उन बेयरिंग्स का चयन करते हैं जिनकी फोर बेयरिंग और बैक बेयरिंग का डिफरेंस 180 डिग्री है। अगर 180 डिग्री है तो वहाँ से हम उसी के आधार पर अन्य सर्वेक्षण रेखाओं के दिक्मानों में बेयरिंग्स में करेक्शन अप्लाई कर देते हैं। तो अपन क्या करने जा रहे हैं, करेक्शन, करेक्शन करना होगा ना, करेक्शन ही तो क्या होगा, सोल्यूशन होगा, ठीक, करेक्शन ही तो क्या होगा, सोल्यूशन होगा। तो अपन लोग क्या करेंगे कि जो ट्रावर्स होता है उसमें जो बैक बेरिंग फोर बेरिंग है, ऐसी सर्वेक्षण रेखा ढूंढेंगे जिसका फोर बेरिंग और बैक बेरिंग का डिफरेंस 180 डिग्री हो। उसके बाद उसी के आधार पर अन्य सर्वेक्षण रेखाओं के बेरिंग का डिफरेंस हम, आ, अन्य सर्वेक्षण रेखाओं के बेरिंग में हम परिवर्तन करेंगे, ठीक है, करेक्शन अप्लाई कर देंगे। तो ये तो एक सिंपल लॉजिक हो गया। दूसरा ये है कि मैंने जैसा कि बताया आपको कि सर्वेक्षण रेखाओं के बेरिंग्स प्रभावित होते हैं LOCAL ATTRACTION के कारण, लेकिन सर्वेक्षण रेखाओं के अंतर्गत कोण एरर फ्री रहते हैं, उससे प्रभावित नहीं होते हैं। तो किसी भी क्लोज टावर्स के लिए डियर किसी भी क्लोज टावर्स के लिए जो उसके अंतर्गत कोण होते हैं, ठीक है ना, और अंतर्गत कोणों का योग आपको पता ही है कितना होता है, two N minus four into right angle, यही तो होता है, यही तो बताया है मैंने, इनटू राइट एंगल, ठीक है ना, into two N minus four into right angle dear होता है। अंतर्गत कोणों का योग इतना होना चाहिए। जैसे मान लीजिए पेंटागन है, अब भाई पेंटागन एन क्या है, number of, number of sides of traverse है, तो एन यहाँ के पेंटागन है तो one two three four five, इस तरह से फाइव साइड्स हो गई। अब फाइव साइड्स होने पर इसके लिए देखो क्या हो जाएगा, पेंटागन बन गया, पंचभुज बन गया, तो पंचभुज के लिए जो है एन बराबर फाइव आ जाएगा, एन बराबर फाइव हो गया यहाँ पर, ठीक। तो यहाँ पर five minus four into ninety two five ten minus four ten six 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 nine five hundred forty. तो ये डियर क्या हो गया फाइव हंड्रेड फोर्टी। पंचभुज के अंतर्गत आंतरिक कोणों का अंतर्गत कोणों का योग पाँच सौ चालीस अंश होना चाहिए। अगर ये अंतर पांच अंतर्गत कोणों का योग पाँच सौ चालीस अंश आ रहा है, फाइव फोर्टी आ रहा है, या फिर two N minus four into right angle को सेटिस्फाई कर रहा है, ठीक है, को फॉलो कर रहा है पर एग्जिस्ट कर रहा है, उसको उसमें एग्जिस्ट कर रहा है तब, और अगर नहीं कर रहा है तब तो ठीक, अगर कर रहा है तब तो ठीक है, तब कोई दिक्कत नहीं है, अगर नहीं कर रहा है तो कोई क्लोजिंग एरर आ जाएगी। मान लीजिए चार सौ, पाँच सौ चालीस डिग्री है और मान लीजिए पाँच सौ चालीस डिग्री पचास मिनट आ जाता है, पचास मिनट एक्स्ट्रा बढ़ गया, यानी पचास मिनट का एरर आ गया इन अंतर्गत कोणों में, जबकि इसका अंतर्गत कोण कितने होने चाहिए, पाँच सौ चालीस डिग्री होने चाहिए। तो सब एंगल्स में दस दस डिग्री का करेक्शन अप्लाई कर देंगे, सब जितने एंगल सब में दस, आपको पता ही है डियर कि अगर एरर पॉजिटिव है तो करेक्शन अपन को निगेटिव करना है, अगर एरर निगेटिव है तो करेक्शन पॉजिटिव करना है। तो दस दस डिग्री का सब में करेक्शन अप्लाई कर देंगे, और चूंकि ये एरर पॉजिटिव हो रही है, एक्चुअल से बढ़ रही है, पाँच सौ चालीस के बजाय पाँच सौ चालीस डिग्री पचास मिनट हो रहा है, तो हम इसमें करेक्शन निगेटिव करेंगे, सारे जो इंक्लूडेड एंगल है सब में दस दस मिनट सब्ट्रैक्ट कर देंगे। जैसे दस दस मिनट सब्ट्रैक्ट करेंगे फिर आप उसको चेक करेंगे वो सब में इक्वल। तो अभी इसमें क्या करना है कि जो एरर आएगी उसको अपन को डिस्ट्रीब्यूट कर देना है, सब में बराबर बराबर बांट देना है, उसी के हिसाब से करेक्शन कर देना है, ठीक है। उसके बाद आपको पता है कि अंतर्गत कोणों का जो फार्मूला होता है वो B minus F plus minus one eighty degree clockwise के लिए, एंटी क्लॉकवाइज के लिए F minus B plus minus one eighty degree, ठीक है ना। और ये तो केवल फोर बेरिंग के लिए था, जब बैक बेरिंग भी गिवन हो तब आपको क्लॉकवाइज टावर्स के लिए B B minus F B plus minus three sixty degree, ये क्या हो जाएगा, F B minus B B plus minus three sixty degree, ठीक है ना। तो ये लगभग चार, चार फार्मूले आपके पास हैं। इनमें इन्हीं के आधार पर आप सभी के bearing, correct bearing find out करते चले जाएँगे। हो गया काम आपका जो है, करेक्ट बियरिंग आप फाइंड कर लेंगे। तो इसी के आधार पर जैसे कि आपको ये अंतर्गत कोण मिल गया, अब अंतर्गत कोण के आधार पर और ऐसी रेखा का चुनाव हम करेंगे जिसका शुरू से ही फोर बेरिंग बैक बेरिंग का डिफरेंस 180 डिग्री हो, वहाँ से हम वर्क स्टार्ट करेंगे। ध्यान दीजिएगा, फार्मूले तो आपके पास है ही हैं, उनको अप्लाई करना ही है, लेकिन शुरुआत कहाँ से अपन को करना है, ऐसी जगह से जहाँ से फोर बेरिंग बैक बेरिंग का डिफरेंस रियल में 180 डिग्री हो, वहाँ से हम शुरू करेंगे। फिर सारे जो रिमेनिंग है, जो रेस्टिंग बेरिंग्स हैं वो भी हमें मिल जाएँगे। फिर आप देखेंगे बेरिंग्स का भी डिफरेंस 180 डिग्री आ जाएगा। इंक्लूडेड एंगल तो पहले ही आप करेक्ट कर ही चुके हो, कोई दिक्कत है नहीं, हो गया काम आपका, ठीक है। तो इस तरह से करेक्शन हमने LOCAL ATTRACTION के लिए अप्लाई कर दिया। अच्छा, चेक करने का तरीका बता दें आपको, क्लोज टावर्स में सर्वेक्षण रेखाएँ, जैसे सर्वेक्षण आपने जहाँ से स्टार्ट किया, मान लीजिए ए से स्टार्ट किया, बी पे गए, बी से सी पे गए, सी से डी पे गए, डी से ई पे आए, तो जिधर से आपने वर्क स्टार्ट किया, ठीक है ना, जिधर से आपने वर्क स्टार्ट किया वहाँ पे जब हम पहुँच गए, जैसे मान लीजिए ए से बी पे गए, बी से सी, सी से डी, डी, डी से ई, ई से वापस ए पे। अब अपन क्या करेंगे कि अपोजिट डायरेक्शन में, अब वापस ए से ई, ई से डी, ये लीनियर चेक है, लीनियर लेंथ के लिए। अभी एंगुलर के लिए बताता हूँ, ठीक है। बियरिंग के लिए वही 15 मिनट से ज़्यादा का डिफरेंस नहीं होना चाहिए। अगर बैक बेरिंग फोर बेरिंग में डिफरेंस 15 मिनट से ज़्यादा है डियर, तो वो वर्क एक्सेप्टेबल नहीं होगा, उसको अपन को फिर से रीस्टार्ट करना पड़ेगा, सारे वर्क सारे प्रोसीजर हमने को फिर से स्टार्ट करना पड़ेगा। मैक्सिमम 15 मिनट का डिफरेंस होना चाहिए, इससे ज़्यादा डिफरेंस परमिसिबल नहीं है, ठीक है। तो अब चलिए आगे बढ़ते हैं। तो इनवर्ट डायरेक्शन में, अपोजिट डायरेक्शन में घूमते हुए ए से ई, ई से डी, डी से सी, सी से बी, बी से वापस ए की तरफ बढ़ते हुए डियर, बी से ए की तरफ वापस बढ़ते हुए अपन लोग क्या करते हैं कि इसका जो है चेक करते हैं। और चूँकि क्लोज टावर्स है तो क्लो-, हमारा टावर्स क्लोज होना जाना चाहिए, ऐसा नहीं कि क्लोज ना हो, चाहे आप प्रोग्रेसिव डायरेक्शन में चले या अपोजिट डायरेक्शन में, वर्क हम पूरा कम, कम रिपीट करते हैं चेक करने के लिए। और जो ये फोर बेरिंग, फोर, फाइव, फोर, फोर बेरिंग और बैक बेरिंग का फंडा है ना, ये हर स्टेशन पे हमें फॉलो करना है, ऐसा नहीं लास्ट, लास्ट में तो आप करोगे ही, ठीक है। Fore bearing of last line, मतलब fore bearing of last line is equals to 180 plus minus जो है back bearing of same line, ठीक है, of same line, same line, ठीक है ना, क्लियर है। तो ये चीजें आपको हर एक स्टेशन पर, हर एक लाइन पर फॉलो करना है, ऐसा नहीं कि एक ही जगह पर कर लिया, ठीक है। तो इस चीज को आप विशेष ध्यान दीजिए। अच्छा, लिमिट की बात रही डियर, तो लिमिट मैं आपको बता देता हूं, 15 मिनट का लिमिट है परमिसिबल, 15 मिनट से ज्यादा का डिफरेंस रहना चाहिए फोर बेरिंग बैक बेरिंग में। दूसरी बात, जो अगर डिग्री ऑफ एक्यूरेसी की बात करें, degree of accuracy, degree of accuracy है ना, अगर इसमें जो हम डिग्री ऑफ एक्यूरेसी अपन लोग लेते हैं वो क्या लेना है, ठीक है। डिग्री ऑफ एक्यूरेसी डियर, पहला लीनियर के लिए, लीनियर एरर के लिए ये 1 इन 300 से, ठीक है, 1 इन 300 से 1 इन 600 अपन को लेना है, 1 इन 600, ठीक है। उसके बाद दूसरा है डियर, दूसरा देखिए क्या है, लीनियर के बाद एंगुलर, ठीक है। अगर एंगुलर मतलब बेयरिंग में भी जो है, तो इसमें डियर क्या है कि परमिसिबल लिमिट है 15 मिनट अंडर रूट एस, ठीक। देखिए 15 अलग है, एस अलग है, और ना एस को आप 5 मत समझ लीजिएगा। वेयर जहां पर एस, जहां पर एस है डियर, एस क्या है, एस आपका है number of traverse station, number of traverse, number of traverse station, ठीक है, नंबर ऑफ ट्रावर्स स्टेशन है। तो इस तरह से आप चेक भी आपने कर लिया, चेक भी कर लिया, डिग्री ऑफ एक्यूरेसी क्या लेनी है वो भी आप सबको पता चल गया हम लोगों को। अब मैं आपको एडजस्टमेंट ऑफ बियरिंग बता रहा हूँ, बियरिंग में एडजस्टमेंट मैं थोड़ा सा बता देता हूँ, ठीक है। बियरिंग में एडजस्टमेंट बता देता हूँ, एडजस्टमेंट इन बियरिंग, मान लीजिए अगर बियरिंग में एडजस्टमेंट करना है, ठीक है, bearing adjustment in bearing, adjustment, adjustment in bearing किसमें करना है अपन को, बियरिंग में करना है, ठीक है, एडजस्टमेंट इन बियरिंग करना है डियर। तो एडजस्टमेंट इन बियरिंग में ध्यान दो डियर, <clears throat> क्या है कि एडजस्टमेंट ऑफ बियरिंग, जैसे मान लीजिए कि कोई ट्रावर्स है अपन का, ये हम लोग का कोई ट्रावर्स, ठीक। अब यार ये देखो जो है कि हम लोग का कोई इसमें क्लोजिंग एरर रह गई, कोई क्लोजिंग एरर रह गई, A B C D E, ठीक है। अब ये हो गया ए डैश, ये मान लिया आप लोगों ने भाई ये क्लोजिंग एरर आ गई, ठीक है।
This is called closing error. Closing, क्योंकि क्लोज टावर्स का मतलब है कि अपन का क्लोज टावर्स, अपना टावर्स क्लोज होना चाहिए था, लेकिन ए डैश ए पर आना चाहिए था, लेकिन नहीं आया, बंद हो गया। इसी को बोलते हैं क्लोजिंग एरर। क्या बोलते हैं? क्लोजिंग एरर बोलते हैं। तो अब ये क्लोजिंग एरर को जनरली ई से रिप्रेजेंट करते हैं। क्या, किससे रिप्रेजेंट करते हैं? ई से। अब सबकी बियरिंग में हमें करेक्शन करना पड़ेगा ना, तभी तो टावर्स क्लोज होगा। तो अगर मान लो एन है, मान लो for N number of side, for N number of side, for n numbers of sides of closed towers, closed towers, ठीक। तो अभी सब लाइन की बेयरिंग में मैं करें, ए बी में अलग कर, एक पहली लाइन में, फर्स्ट लाइन में ई जानते ही हो क्लोजिंग एरर हो गई total, is the total closing error, total closing error, ठीक है ना। तो यहाँ पर देखो डियर, क्या है कि आपका जो बियरिंग है, adjustment for first bearing, adjustment for first bearing, first bearing में जो पहली बियरिंग है उसमें क्या करोगे आप, उसमें डियर करेंगे जो है one into E upon N, E upon, ठीक है, ई अपॉन एन, ठीक है। दूसरे में करेंगे सेकेंड में, सॉरी सेकेंड बियरिंग में एडजस्टमेंट कैसे करेंगे, उसके लिए हो जाएगा two into E upon N, ठीक है। थर्ड में आते हैं अपन लोग, थर्ड में एन, सॉरी थर्ड में थ्री लिख दोगे ना, three into E upon N, ठीक है। इसी तरह मान लीजिए फोर्थ है डियर, तो फोर्थ में अपन लोग क्या करेंगे, four into E upon N and so on. इसी तरह से डियर फाइव सिक्स सेवन, अब एंथ में करेंगे, लास्ट वाले में क्या हो जाएगा, N E upon N, N से एन कट जाएगा डियर, ई आ जाएगा टोटल क्लोजिंग एरर, ठीक है। तो इस तरह से आपने एडजस्टमेंट करना है, किसमें, बियरिंग में करना है, किसमें करना है, बियरिंग में। तो आज आपका, अब चलिए मैं एक छोटा सा एग्जांपल ले लेता हूं आपको LOCAL ATTRACTION समझाने के लिए, ठीक है। LOCAL ATTRACTION समझाते हैं, LOCAL ATTRACTION कैसे, जैसे मान लीजिए कोई क्लोज टावर्स है, अभी उस पर हमें चेक करना है कि इस पर चेक करके बताइए आप हमें LOCAL ATTRACTION एग्जिस्ट कर रहा है कि नहीं। एक न्यूमेरिकल छोटा सा मैं लेता हूँ आपको समझाने के लिए, आई थिंक, आ, इस पर बहुत ध्यान से कंसंट्रेट करिएगा, ठीक है।
On the for the following station या determine the determine determine the local attraction local attraction if any if any based on the following data. क्या है? Based on the following data, based on the following data, ठीक है ना, फॉलोइंग डेटा। चलो भाई डेटा लेते हैं अपन लोग, ठीक। ये हमारी सर्वेक्षण रेखा हो गई, ठीक है। ये अपन का सीरियल नंबर हो गया, सीरियल नंबर। ये हमारी वन टू थ्री फोर, ठीक है। ये हमारी लाइन हो गई, सर्वे लाइन। क्या, कौन सी लाइन हो गई? सर्वे लाइन, ओके ना, सर्वे लाइन, ठीक है। फिर फोर बेरिंग और बैक बेरिंग, फोर बेरिंग ये हो गई और ये बैक बेरिंग हो गई, ठीक है। Survey line A B, B C, C D, D E और लास्ट में ई ए हो जाएगा ना। इसका बेरिंग चलो ले लेते हैं, ठीक है। इसका बेरिंग अपन लोग लेते हैं चौहत्तर डिग्री, इक्यानवे डिग्री, एक सौ छाछठ डिग्री, एक सौ सतहत्तर डिग्री, one hundred eighty nine degree. इसका ज़ीरो ले लेता हूँ मैं, इसका नाइन डिग्री, इसका तीन सौ तिरालीस डिग्री, ठीक है। दो सौ इक्यानबे में एक सौ अस्सी जोड़ दो जरा भाई, दो एक सौ अस्सी, वन जीरो वन, ठीक है, two hundred seventy one degree. और चौहत्तर डिग्री का लेते हैं, चौहत्तर में ऐड कर लेते हैं अपन, one eight zero four, two hundred seven fifty four degree, two hundred fifty four degree. अब हमें क्या करना है ना कि अब हमें जो है, सॉरी अभी तो सारी मेहनत बेकार हो जाती। अब हमें क्या करना है कि <clears throat> दो सौ चौहत्तर डिग्री, ठीक है। अब हमें लोगों को क्या करना है कि इस पे हमें चेक करना है कि भाई LOCAL ATTRACTION बताइए, आप चेक करके बताइए, ठीक है। तो पहला काम तो आप ये करिए कि ये डाटा जो आपने लिया है, ये जो डाटा हम लोगों ने लिया है, ठीक है, ये जो डाटा हम लोगों ने लिया है इसको जो है, इसका हमें फोर बेरिंग बैक बेरिंग दोनों गिवन है, इनका डिफरेंस चेक करो भाई। इसका भी डिफरेंस देखो कितना है, वन एट्टी डिग्री है डिफरेंस। एक कॉलम में ऐड कर दूं क्या यहाँ डिफरेंस का, डिफरेंस, ठीक है, इससे आपको समझ में आ जाएगा। इसका डिफरेंस 180 डिग्री है, यहाँ पे भी 180 डिग्री डिफरेंस आ रहा है। यहाँ पे देखो कितना आ रहा है भाई, 180 आ रहा है कि नहीं? नहीं आ रहा है। एक सौ छाछठ में एक सौ अस्सी ऐड करो तीन सौ छियालीस आ जाएगा। देखो छः जीरो छः फोर्टीन फोर कैरी वन, हाँ तो यहाँ पे अगर 180 ऐड करेंगे तो ये करेक्टेड वैल्यू 346 हो जानी चाहिए ना, तभी 180 आएगा डिफरेंस इस पर। इसका डिफरेंस देखो कितना है, इसका भी डिफरेंस 180 नहीं आ रहा है, इसका भी डिफरेंस कितना आ रहा है 170, क्योंकि इसकी वजह से गड़बड़ हो गया ना ये, वरना ये भी सही आता है। इसका डिफरेंस देखो कितना आ रहा है 180 डिग्री, ठीक, बाकी सबका सही है, मतलब गड़बड़ झाला यहीं से शुरू है, ठीक है। मतलब A B B C C D तक काम ओके है, डी पॉइंट से हमारा करेक्शन अप्लाई है। डी पॉइंट पे देखिए एक्स, मतलब डी पॉइंट पे हमारा डिफरेंस 180 डिग्री नहीं आ रहा फोर बेरिंग का बैक बेरिंग, यानी कि डी पॉइंट LOCAL ATTRACTION से प्रभावित है। और जैसे डी पॉइंट पर आप सही कर दोगे, आप करेक्शन कर दोगे, एक सौ छाछठ के एक सौ अस्सी जोड़ के तीन सौ तिरालीस या तीन सौ छियालीस कर दोगे आप, तो जैसे ही तीन सौ छियालीस हो जाएगा, 346 में जो है ये 180 हो जाएगा, तुरंत कट से बढ़ जाएगा 3 डिग्री, 180 में जीरो घटाओगे तो डिफरेंस 180 आ जाएगा, ठीक। तो अब आप पर लोग क्या करते हैं कि इनका अब हम लोग करेक्शन अप्लाई करते हैं। क्या करते हैं? करेक्शन। तो अब मैं इसी, इसी में आपको आंसर बता देता हूँ, इसी में मैं आपको आंसर सॉल्व करके बता देता हूँ, तो बहुत बेहतर हो जाएगा आपके लिए, ठीक है, अलग से हमें नहीं बनाना पड़ेगा। अब देखो ये तो फोर बेरिंग बैक बेरिंग का हो गया, ठीक है। अब इसी टेबल को मैं बढ़ा लेता हूँ ना, इसी टेबल को मैं अब बढ़ा लेता हूँ। तो बढ़ाने पे ये तो ऑब्जर्व्ड बेयरिंग का टेबल हो गया, मान लेते हैं अपन लोग ये ऑब्जर्व्ड बेयरिंग हो गई। ये कौन सा बेयरिंग का टेबल हो गया डियर? ऑब्जर्व्ड बेयरिंग, ठीक है। सारी चीजें सेम सेम रहेंगी। ये ऑब्जर्व्ड बेयरिंग हो गया अब हम लोगों का, ये जो ऑब्जर्व किया गया था। अभी ये करेक्शन हम करने जा रहे हैं, कर, क्या करने जा रहे हैं? करेक्शन। और उसके बाद करेक्ट बियरिंग, क्या लिखेंगे? Correct bearing, correct bearing, okay, correct bearing लिखेंगे डियर। अब करेक्ट बेयरिंग में फोर बेयरिंग बैक बेयरिंग दोनों आएगा ना डियर। करेक्ट बेयरिंग में फोर बेयरिंग और बैक बेयरिंग, और इसी के साथ साथ डियर एक और चीज जाएगा इसमें, क्या जानते हैं? रिमार्क, रिमार्क का कॉलम भी ऐड करना पड़ेगा ना, तो रिमार्क का कॉलम हमें ऐड करना पड़ेगा। तो ये अपन ने लिख दिया रिमार्क, ठीक है, ये हम लोगों ने लिख दिया रिमार्क, ओके ना। तो ये रिमार्क हो गया। अब देखिए क्या है, बाकी सारी चीजें क्वेश्चन में आपको गिवन है। Correction at A, at A पर, ए पॉइंट जो है हमारा, वहाँ पर करेक्शन जीरो, क्योंकि भाई डिफरेंस 180 डिग्री है, कोई जरूरत नहीं करने की। एट बी, बी पर भी जीरो। एट सी, सी भी हमारा फ्री है because C, because B C और सी डी दोनों बेरिंग आपकी सही है, तो एट सी, एट सी पर भी करेक्शन जीरो। डी पर करेक्शन करेंगे, डी पर बेरिंग जो है, डी पर बेरिंग जो है तीन सौ तिरालीस डिग्री नहीं होगा, तीन सौ छियालीस होगा करेक्शन। तो डी पर हमने क्या क्या करेक्शन किया, तीन डिग्री का, ठीक है। अब ये डी हमें यहाँ लिखना चाहिए था, चलो इसको मैं थोड़ा सा, ठीक है, डी पर तीन डिग्री का करेक्शन हो गया डी पर, और ई पर भी क्या है, जीरो, ई पर भी जीरो है, ठीक है ना। अब फोर बेरिंग बैक बेरिंग हो गया, फोर बेरिंग क्या है, चौहत्तर डिग्री, दो सौ चौहत्तर डिग्री, दो सौ चौवन डिग्री, ठीक है ना, इक्यानबे डिग्री, दो सौ इकहत्तर डिग्री, ठीक है। सी डी आपका एक सौ छाछठ है, सही है ये। जब आप इस पे करेक्शन अप्लाई करोगे, डी, डी पर हमने तीन डिग्री करेक्शन अप्लाई किया तो तीन सौ तिरालीस के बजाय क्या हो जाएगा, तीन सौ छियालीस हो जाएगा, तीन सौ छियालीस, तीन सौ छियालीस डिग्री हो जाएगा, ओके। और जैसे ही आप इस पर करोगे तो आपका डी भी चेंज हो जाएगा, एक सौ अस्सी डिग्री हो जाएगा, एक सौ अस्सी डिग्री इनका अब बेरिंग जीरो डिग्री। अब इनके बीच डिफरेंस देखो, अब सही है। स्टेशन ई पर भी देखो डिफरेंस वही सही है, वन एट्टी नाइन डिग्री और ये नाइन डिग्री, ठीक है। ओनली स्टेशन डी, ठीक है, only station D is affected, ठीक है, affected by, by local attraction, local attraction, okay ना, लोकल अट्रैक्शन। तो ओनली स्टेशन डी हमारा डियर लोकल अट्रैक्शन से प्रभावित है, बाकी सब अपन के फ्री है, कोई दिक्कत नहीं है। सब ये देखिए करेक्ट बेरिंग सारी, ये करेक्ट बेरिंग हो गई, ये इनकरेक्ट बेरिंग, इनके बीच का डिफरेंस भी हमने देखिए क्रिएट कर दिया, ठीक है। तो आई थिंक मेरे ख्याल से लोकल अट्रैक्शन अब आपको क्लियर हो गया होगा। लोकल अट्रैक्शन पर प्रैक्टिस करिए, क्वेश्चंस हैं, प्रॉब्लम्स हैं, उनको प्रैक्टिस करिए। और कहीं मेरी मदद पड़ती, कभी कहीं मेरी ज़रूरत पड़ती है, कहीं आपको लगता है प्रॉब्लम हो रही है, तो आप मुझे बताइए, आपकी प्रॉब्लम को मैं सोल्यूशन करूंगा टेलीग्राम चैनल पर ना, ठीक है। तो टेलीग्राम चैनल को मत भूलिएगा, सेशन को शेयर मत करना मत भूलिएगा, और फैला दीजिए इसको, छा जाए हर जगह, ठीक है। पर प्रैक्टिस जरूर करते रहिए, ठीक है। तो मिलते हैं अब हम लोग नेक्स्ट सेशन में, नेक्स्ट क्लास में। Thank you class, thank you everyone.